जय हिंद माय डियर स्टूडेंट कैसे हैं आप सब? आशा है आप सब बहुत अच्छे हैं। चलिए, बेटा, पिछली कक्षा में हमने पाठ एक को पढ़ा था, जिसका नाम था प्रार्थना। प्रार्थना हमने पढ़ी थी पाठ एक में। आज हम पढ़ेंगे पाठ दो, द्वितीय पाठ। संस्कृत में क्या कहते हैं पाठ दो को? द्वितीय पाठ। तो द्वितीय पाठ का नेम है आपका नाम संस्कृत वर्णमाला। संस्कृत वर्णमाला। पता है आपको संस्कृत वर्णमाला? वर्णमाला में सबसे पहले क्या वर्ण किसे कहते हैं? वर्ण किसे कहते हैं? किसे कहते हैं वर्ण? कोई बता पाएगा? ओके, मैं बताती हूँ। वर्ण। वर्ण क्या है? जो हम भाषा बोलते हैं, जो भाषा को बोलने में, हिंदी या संस्कृत भाषा को बोलने में जिन वर्णों का प्रयोग होता है, भाषा को बोलने के लिए शब्द चाहिए होते हैं और शब्द बनते हैं हमारे वर्ण से। जिन वर्णों का प्रयोग होता है, सबसे छोटी सूक्ष्म से सूक्ष्म इकाई वर्ण कहलाती है, इन्हें हम अक्षर भी कहते हैं। तो अब जब इन वर्णों का जो समूह होता है, वर्ण जो होते हैं, उनको अगर यदि हम एक ग्रुप में रख दें, ग्रुप अर्थात समूह में हम उन्हें रख देते हैं तो वह समूह वर्णमाला कहलाता है। कौन सा समूह? जो वर्णों का समूह होता है, वर्णों का जो ग्रुप होता है, वो वर्णमाला कहलाता है। जैसे हमारे पास बहुत सारे मोती हैं और मोती को एक धागे में पिरो के एक माला बना दी जाती है, वो माला कहलाती है। मोती जब धागे में पिरो दिए जाते हैं और वह माला कहलाती है, इसी प्रकार से जो हमारे ये वर्ण होते हैं, इन वर्णों को एक समूह अर्थात ग्रुप में रख दिया जाता है तो वह ग्रुप वर्णमाला कहलाता है। समझ में आया? संस्कृत अल्फाबेट, वर्णमाला। वर्ण वर्णमाला क्या होती है आपको समझ में आया? जो वर्णों का ग्रुप होता है, समूह होता है, उसे हम वर्णमाला कहते हैं। तो संस्कृत वर्णमाला, सबसे पहले हम जानेंगे वर्णमाला। देखो, संस्कृत वर्णमाला में तेरह स्वर और तैंतीस व्यंजन होते हैं। ऐसे कुल मिला के वर्णों की संख्या छियालीस होती है, ठीक है। लेकिन इससे पहले हम जानेंगे वर्ण किसे कहते हैं। सबसे पहले वर्ण, वर्ण किसे कहते हैं हम?
भाषा की सबसे छोटी से छोटी इकाई, सूक्ष्म से सूक्ष्म इकाई को हम वर्ण कहते हैं, जिसकी खंड अर्थात टुकड़े नहीं कर सकते, हम उसे टुकड़ों में विभक्त नहीं कर सकते, वह वर्ण कहलाता है। ठीक है? ऐसे ही वर्ण के टू टाइप्स होते हैं। कितने टाइप्स? वर्ण के दो प्रकार होते हैं। सबसे पहले आपका आता है स्वर वर्ण, फिर आपका आता है व्यंजन वर्ण। तो सबसे पहले हम किसको जानेंगे? स्वर वर्ण को जानेंगे। कि सबसे पहले स्वर को जानेंगे कि स्वर किसे कहते हैं। किसे कहते हैं स्वर? भाषा को बोलते समय मतलब जिन वर्णों को हम बोलते हैं, जिन वर्णों को बोलते समय किसी अन्य दूसरे वर्णों की सहायता नहीं ली जाती, उन्हें हम स्वर कहते हैं। स्वर किसे कहते हैं? दोबारा से बताती हूँ। जिन वर्णों को बोलते समय दूसरे वर्णों की सहायता नहीं ली जाती, वह वर्ण स्वर कहलाते हैं। और स्वरों की संख्या कितनी होती है? तेरह होती है। और स्वर कितने प्रकार के होते हैं? स्वर तीन प्रकार के होते हैं, ह्रस्व, दीर्घ और संयुक्त स्वर। ह्रस्व स्वर किसे कहते हैं? अब है क्वेश्चन, ह्रस्व किसे कहते हैं? ह्रस्व किसे कहते हैं? ऐसे वर्ण जिनको बोलते समय कम समय लगता है, जिनको, जिन वर्णों को बोलते समय उन्हें कम समय लगता है, उन्हें हम ह्रस्व स्वर कहते हैं। मतलब जिन वर्णों को बोलने में एक सेकंड का समय लगे वो ह्रस्व स्वर कहलाते हैं। और वो कौन कौन से होते हैं? अ, ई, उ, री, ली। ये पांच वर्ण हमारे ह्रस्व स्वर के अंतर्गत आते हैं। सेकंड, दीर्घ। दीर्घ स्वर किसे कहते हैं? ऐसे वर्ण जिनको बोलते समय ह्रस्व से दो गुना का समय लगे, ह्रस्व से दो गुना का समय लगे, तो वो ह्रस्व वर्ण कहलाते हैं। कैसे? अ, ई, उ, री, री। आप देखो, खुद बोल करके एक बार प्रैक्टिस करके देखो। अ, अ, आपको महसूस होगा कि ये वाला वर्ण कम समय ले रहा है और ये वाला वर्ण ज्यादा समय ले रहा है। बोल के देखो। अ, अ, ई, ई, उ, उ, री, री। तो ऐसे ही ये ह्रस्व में क्या है, जो वर्ण एक सेकंड में का समय ले बोलने में, बोलते टाइम, तो वो ह्रस्व वर्ण कहलाते हैं। जो दो सेकंड का समय लेते हैं वो दीर्घ कहलाते हैं। और संयुक्त वर्ण किसे कहते हैं? जो दो वर्णों के योग से बनते हैं। ए प्लस अ, ए, अ प्लस ऐ, ऐ, ओ, अ प्लस ओ, औ, अ प्लस औ, औ।
तो ये थे हमारे स्वर वर्ण। कि स्वर किसे कहते हैं? सबसे पहले मैंने बताया वर्ण किसे कहते हैं, फिर वर्ण कितने प्रकार के होते हैं, फिर स्वर किसे कहते हैं और स्वर की संख्या कितनी होती है और स्वर कौन कौन से होते हैं। तो अब हम पढ़ेंगे व्यंजन के बारे में कि व्यंजन किसे कहते हैं। व्यंजन किसे कहते हैं? ऐसे वर्ण जिनको बोलते समय अन्य अर्थात दूसरे वर्णों की सहायता लेनी पड़ती है, दूसरे वर्णों की मदद की आवश्यकता होती है, वह वर्ण व्यंजन वर्ण कहलाते हैं, ठीक है? व्यंजन वर्ण कहलाते हैं। अब व्यंजन वर्ण भी आपके तीन प्रकार के होते हैं। और व्यंजन वर्ण को सबसे बड़ी बात की व्यंजनों का जो मूल रूप होता है वो क्या होता है, ये जो देख रहे हो ना आप नीचे तिरछी खिंची रेखा है सब में जितने भी व्यंजन है, ये व्यंजन का मूल रूप है। इन्हें हम हलंत के नाम से जानते हैं। इस रेखा को हम हलंत, इस रेखा को हम हलंत कहते हैं। ये जो तिरछी खिंची रेखा है ये हलंत होती है और ये वर्ण क्या होते हैं, पराश्रित होते हैं। पर अर्थात दूसरों पर, आश्रित मतलब निर्भर। तो ये वर्ण क्या है, पराश्रित होते हैं, दूसरे वर्णों पर निर्भर होते हैं, ठीक है। अब व्यंजन वर्ण कौन कौन से होते हैं आपके? स्पर्श व्यंजन, अंतःस्थ व्यंजन और ऊष्म व्यंजन। तो अभी हम जानेंगे स्पर्श व्यंजन क्या है, कौन कौन से होते हैं। पता है आपको, स्पर्श व्यंजन को एक समूह में, ग्रुप में बांट दिया जाता है और जिन ग्रुप में बांटा है उन्हें पांच ग्रुप में बांटा है। स्पर्श व्यंजन को पांच ग्रुप में बांटते हैं और प्रत्येक ग्रुप में पांच वर्ण होते हैं। पांच ही इनके ग्रुप होते हैं, पांच ही प्रत्येक ग्रुप में पांच वर्ण होते हैं और ये इस करके आपके ट्वेंटी फाइव पच्चीस वर्ण स्पर्श व्यंजन कहलाते हैं। कितने वर्ण स्पर्श व्यंजन कहलाते हैं? पच्चीस वर्ण। अब कौन कौन से होते हैं ये वर्ण स्पर्श व्यंजन? देखिए, कवर्ग, इसमें पांच वर्ग है, समूह है पांच। कवर्ग, चवर्ग, टवर्ग, तवर्ग, पवर्ग। ये पांच वर्ग हैं जिसे आप समूह कहते हैं, वर्ग को समूह कहते हैं और ग्रुप भी कहते हैं, ठीक है। अब इस देखते हैं कवर्ग में कौन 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 सा कौन कौन से वर्ण आते हैं। कवर्ग में क, ख, ग, घ, ग। चवर्ग में च, छ, ज, झ, ज़। टवर्ग में ट, ठ, ड, ढ, ण। तवर्ग में त, थ, द, ध, न। पवर्ग में प, फ, ब, भ, म। देखिए, अब क्या है? ये सारे वर्ण जैसे मैंने आपको बोल के बताए हैं, ऐसे आपको भी उच्चारण इनका करना है। प्रत्येक वर्ग के पहले वर्ण, प्रथम वर्ण जो है उसी के आधार पर उस वर्ग का नाम होता है। देखिए, क तो क वर्ग, च च वर्ग, ट ट वर्ग, त त वर्ग, प प वर्ग। कहने का तात्पर्य यह है कि वर्गों का जो पहला वर्ण होता है उसी के आधार पर उनके नाम होते हैं। और एक चीज और, जो वर्गों का पांचवा वर्ण होता है, देखो कितने हैं, one two three four five, ये फाइव ग्रुप है। तो इसका जो पांचवा वर्ण है, प्रत्येक वर्ग का पांचवा वर्ण जो है वो अनुनासिक वर्ण कहलाता है। कैसा वर्ण कहलाता है? अनुनासिक। अनुनासिक किसे कहते हैं? ऐसे वर्ण जो नाक की सहायता से बोले जाते हैं। ग, ञ, ण, न, म, ये पांच वर्ण अनुनासिक वर्ण कहलाते हैं। ठीक है, इतना समझ में आया कि व्यंजन वर्ण कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के होते हैं, स्पर्श व्यंजन, अंतःस्थ व्यंजन और ऊष्म व्यंजन। तो स्पर्श व्यंजन, स्पर्श व्यंजन में वर्णों की संख्या 25 होती है। इसमें पांच ग्रुप होते हैं, पांच वर्ग होते हैं और प्रत्येक वर्ग में पांच वर्ण होते हैं। तो कुल मिलाकर के स्पर्श व्यंजन की संख्या 25 होती है। अंतःस्थ व्यंजन, अंतःस्थ व्यंजन किसे कहते हैं? ऐसे व्यंजन वर्ण जिनको बोलते समय अंदर से ध्वनि नाभि से कंठ की ओर, अर्थात नाभि से गले की ओर ऊपर को आती है, अंदर ही अंदर जिनका गुंजन होता है वह अंतःस्थ व्यंजन कहलाते हैं। और ये कौन कौन से होते हैं? य, र, ल, व, ये चार वर्ण अंतःस्थ व्यंजन कहलाते हैं। ऊष्म व्यंजन, ऐसे वर्ण जिनको बोलते समय ऊष्म अर्थात ऊर्जा ज्यादा व्यक्त होती है, एनर्जी ज्यादा लगती है बोलने में, वह वर्ण ऊष्म व्यंजन कहलाते हैं। वो कौन कौन से होते हैं? श, श, स, ह। फिर से देखिए उच्चारण, श, स, स, ह। अब ये सारे वर्णों के अतिरिक्त दो और वर्ण होते हैं जिन्हें हम अयोगवाह वर्ण कहते हैं। अयोगवाह वर्ण कौन से होते हैं? अनुस्वार, अयोगवाह वर्ण कौन से होते हैं? अनुस्वार। अनुस्वार अर्थात जिसको हम इस बिंदु के द्वारा दर्शाते हैं, वह अयोगवाह वर्ण के अंतर्गत आते हैं। और दूसरा है विसर्ग। विसर्ग में ये दो डॉट्स का प्रयोग होता है। सेकंड देखिए, अभी मैंने आपको ऊपर भी बताया था कि सभी व्यंजन मूल रूप से हलंत सहित होते हैं। हलंत ये जो तिरछी खींची रेखा दिख रही है, इसको हम हलंत बोलते हैं। ये हलंत सहित होते हैं। जब उनमें अस्वर मिल जाता है तो हलंत का लोप हो जाता है। लोप का मतलब होता है लो, उस तिरछी खींची रेखा का हटना। उस तिरछी खींची रेखा को हम हटा देते हैं। कैसे? कैसे देखिए, क प्लस देखिए अ तो क्या बनता है? क। प प्लस अ तो क्या बना? प। हम सही व्यंजन वर्ण को बिना स्वर की सहायता से लिख सकते हैं, परंतु बोल नहीं सकते। प प्लस अ तो प। अब देखिए तीसरा पॉइंट क्या है, जब दो व्यंजनों को मिलाकर एक कर दिया जाता है तो वह संयुक्त वर्ण कहलाता है। अर्थात जहां दो व्यंजन वर्णों को मिलाने से एक वर्ण बनता है वह संयुक्त वर्ण कहलाता है। कैसे? देखिए, क प्लस श अ तो क्या बनता है? क और श के योग से श। त प्लस रा से बनता है त्र, ज प्लस ञ से बनता है ज्ञ। तो इनका हम शब्दों में, इन वर्णों का शब्दों में कैसे यूज करते हैं? कक्षा, कहाँ यूज करेंगे हम? कक्षा, पत्र, विज्ञान। ज्ञ से विज्ञान, त्र से पत्र और श से कक्षा। देखिए, द प्लस य अ तो बनता है द्य। इसका उच्चारण क्या होता है? विद्यालय। क्या होता है? विद्यालय। प र प्लस अ प्र तो क्या बनता है? प्रेम। इससे क्या बनता है? प्रेम। अब देखो फोर्थ नंबर पे आपके बुक पे क्या है? वर्ण विच्छेद। अब वर्ण विच्छेद क्या कहते हैं, किसे कहते हैं? देखो वर्ण विच्छेद क्या होता है, जब कोई हम शब्द, किसी शब्द में से वर्णों को अलग अलग करने की प्रक्रिया। जब हम किसी शब्द में से वर्णों को अलग अलग करके लिखते हैं, वह वर्ण विच्छेद कहलाता है। और इसमें एक चीज़ और होती है, जब हम वर्ण विच्छेद कर देते हैं, जब उसमें से स्वर और व्यंजन को अलग करके लिख देते हैं, वह प्रक्रिया वर्ण विच्छेद कहलाती है। लेकिन उसका जो अंतिम वर्ण होता है, उसी के नाम से जो अंतिम अक्षर होता है, उसी के नाम से उसको वर्ण को जाना जाता है। कैसे? देखते हैं। देखो, सबसे पहले आपकी बुक में वर्ण विच्छेद क्या है? जब किसी शब्द के वर्णों, अक्षरों को अलग अलग कर दिया जाए तो वह वर्ण विच्छेद कहलाता है। और शब्द के अंत में जो अक्षर हो, उसी अंत वाले वर्ण के आधार पर वर्ण के आधार पर इसी प्रकार वह शब्द कहलाता है। जैसे अ अंत में आकारांत, आ अंत में आकारांत, अ अंत में है अकारांत, आ है अंत में आकारांत। ठीक है, कैसे आकारांत? अ है अंत में जिसके, अ है अंत में जिसके अकारांत, आ है अंत में जिसके आकारांत। अब इसके कुछ उदाहरण देखते हैं कि कैसे हम शब्दों का वर्ण विच्छेद करते हैं और उसको कैसे हम जानते हैं कि आकारांत कौन सा है, इकारांत कौन सा है। देव, द प्लस अ, द है, द में एक ही मात्रा है, अ, व है और व में अ है, तो क्या बन गया? देव। देव शब्द में अंतिम वर्ण क्या है? अ, तो ये क्या हुआ? अकारांत। गीता, गीता में ग प्लस ई, त प्लस अ, ग में ई, गी, त में आ, ता, तो गीता शब्द बना। तो गीता शब्द किन वर्णों के योग से बना है? ग, ई, त, अ। अब इसका अंतिम वर्ण कौन सा है? आ। तो अब ये कैसे, कौन सा शब्द हुआ? आकारांत हुआ। पति, पति शब्द में कौन सा कैसे बनता है? प प्लस अ प्लस त प्लस ई। अब प और अ, प, त प्लस ई, ती, तो ती छोटी ही है, तो ये हो गया ईकारांत। ऐसे ही नदी, नदी का न, न प्लस आ, न और दी, द प्लस ई, तो बन गया दी, तो ये हो गया आपका ईकारांत। साधु, स प्लस आ सा, ध प्लस उ साधु, तो इसमें अंतिम वर्ण क्या है? उ, तो उकारांत। मातृ शब्द में म प्लस आ तो मा, ता प्लस री, तो क्या बन गया?
मातृ। तो इसमें अंतिम वर्ण कौन सा है? विकारांत। ऐसे ही भवत शब्द क्या है? कह रहे भ प्लस अ तो भ, व प्लस अ तो व और ता में हलंत है। तो ये क्या है? हलंतवाची शब्द है, व्यंजन शब्द है। इसे हम हलंत या व्यंजनांत भी कहते हैं और इसे एक नाम से और भी जाना जाता है, जिसे हम कहते हैं तकारांत। तय है अंत में जिसके, वो तकारांत। आइए अब इसका अभ्यास कार्य को देखते हैं। सबसे पहले है मौखिक। मौखिक का मतलब होता है कि आपको उच्चारण करना है, बोलना है। कह रहे उच्च ही वदत, उच्च ही ज़ोर से वदत बोलिए। क्या स्वर वर्ण को बोलना है? स्वर वर्ण। हाँ स्वर वर्णों को कैसे बोलोगे? अ अ, ई ई, उ उ, री री री, ए, ऐ, ओ, औ। संयुक्त व्यंजन श, त्र, ज्ञ, श्र, द्य, द्व और प्र। ऐसे जैसे मैंने भी आपको बोल के बताया, ऐसे आपको भी इनका घर में उच्चारण करना है। देखिए, निम्नलिखित वर्णेभ्यः ह्रस्व दीर्घ संयुक्त पृथकम कृत्वा लिखित। कह रहे हैं कि निम्नलिखित वर्णों में से ह्रस्व तथा संयुक्त स्वर अलग करके लिखिए। अब आपको क्या कर दिया है इसमें? मिक्स है आपके ह्रस्व स्वर और दीर्घ स्वर और संयुक्त स्वर। इन स्वरों को अलग कर करके आपको लिखना है। तीन कॉलम है, ह्रस्व, दीर्घ और संयुक्त। अ मैंने आपको पढ़ाया था, ह्रस्व वर्ण में है, ह्रस्व स्वर है, ई दीर्घ है, ओ संयुक्त स्वर है, उ दीर्घ स्वर है, ई ह्रस्व स्वर है, ए संयुक्त स्वर है, री ह्रस्व स्वर है, आ दीर्घ, उ ह्रस्व स्वर, ए आपका संयुक्त स्वर, औ आपका संयुक्त स्वर। अब सेकंड देखें, कह रहा है निम्नलिखित वर्णेभ्य स्पर्श अंतःस्थ ऊष्म व्यंजनानि पृथकम कुरुत। कह रहा है कि निम्नलिखित वर्णों में से स्पर्श, अंतस्थ और ऊष्म व्यंजन को अलग अलग कर कीजिए। तो कह रहा है च, च कैसा वर्ण है? मैंने आपको बताया था स्पर्श व्यंजन, श ऊष्म व्यंजन, द स्पर्श व्यंजन, ल अंतःस्थ व्यंजन, प स्पर्श व्यंजन, ह ऊष्म व्यंजन, न स्पर्श व्यंजन, य अंतःस्थ व्यंजन, घ स्पर्श व्यंजन, ब स्पर्श व्यंजन, र अंतःस्थ व्यंजन, स ऊष्म व्यंजन। तो देखिए ऐसे आपको अपनी संस्कृत बुक में लिखने हैं। अब आगे देखते हैं, कह रहे उचित शब्दम चित्वा रिक्त स्थानानि पूर्ववत। अब इसमें क्या करना है, आपको इसमें करना है कि जो शब्द दिए गए हैं इन शब्द का अंतिम वर्ण बता करके कि उस वर्ण का क्या नाम है वो बताना है। अब ग्राम है, ग्राम शब्द का यदि हम वर्ण विच्छेद करते हैं तो अंतिम वर्ण क्या होगा उसका, ग्राम में अ है, अस्वर है, तो इसीलिए वो क्या होगा, अकारांत। माया, माया में आ है तो आकारांत। नदी में बड़ी ई है तो ईकारांत। वधु शब्द में बड़ा ऊ है तो उकारांत, और पशु शब्द में छोटा ऊ है तो उकारांत। निम्नलिखित शब्दानाम वर्ण विच्छेदम कुरुत। अब कह रहे कि नीचे दिए गए जो शब्द हैं निम्नलिखित शब्दों का वर्ण विच्छेद आपको करना है। कैसे? अजय, अजय शब्द किन किन वर्णों के संयोग से योग से बना है, उन वर्णों को अलग अलग करके लिखना है। जैसे मैंने भी आपको बताया था, अ प्लस ज, अ ज प्लस अ, ज, अज, य प्लस आ, ये, तो क्या बन गया अजय। क्षमा, अब ये संयुक्त व्यंजन है, श जो है उसमें क्षमा में श संयुक्त व्यंजन है, तो क प्लस श प्लस अ से बनता है श, तो इसलिए इसका वर्ण विच्छेद क्या हुआ, क प्लस श प्लस अ, म प्लस आ तो बन गया म। तो क और श के योग से बनता है श और प्लस आ तो हो गया आपका श, और मा तो क्षमा। ऐसे ही कक्षा, आपको संयुक्त व्यंजन वर्णों में ये है ध्यान रखना है कि जिन दो व्यंजन वर्णों के योग से बनता है आपको वर्ण विच्छेद में वही वर्ण लिखने हैं कि श किन दो वर्णों व्यंजन वर्णों के योग से बना है, का और श। ऐसे ही और भी जो व्यंजन वर्ण है उनको भी ऐसे ही आपको लिखना है। कक्षा, क प्लस अ, क प्लस श प्लस अ, क और श से श बना, तो इसीलिए ये संयुक्त व्यंजन है, तो कक्षा शब्द बना। उद्योग, अ उ सॉरी उ प्लस द प्लस या, दिया हो गया, दे प्लस ओ प्लस ग प्लस आ तो उद्योग बना। द और या के योग से दिया बनता है, ये संयुक्त व्यंजन है। संज्ञा, स अंग प्लस ज प्लस ज्ञ, जा प्लस या से ये बनता है ज्ञा तो संज्ञा बना ये शब्द। अज्ञान ऐसे ही अ, ज प्लस या प्लस आ प्लस ना प्लस आ तो ज्ञा के ज्ञा अज्ञान शब्द बना। ऐसे ही आपका चित्र, प्रश्न, प्रणाम, न्याय, स्वच्छ, विश्राम आदि शब्दों का वर्ण विच्छेद हुआ है। तो अब आप इसके साथ एक काम कर सकते हैं, एक रफ नोटबुक लेके अपने सहपाठियों के नाम, अपने फैमिली मेंबर्स के नाम, अपने परिवार के जो नाम हैं, उनका वर्ण विच्छेद करके देख सकते हैं कि आपके किसी भी नाम में कितने वर्णों का प्रयोग हुआ है और सेकंड उसका अंतिम वर्ण कौन सा है, जो उसका अंतिम वर्ण है, उसी के नाम से उसका नाम है। जैसे अजय शब्द में ए अंतिम है तो ये आकारांत है, आ अंतिम है कक्षमा में तो आ आकारांत है। तो ऐसे ही शब्द और भी अपने फैमिली मेंबर्स और सहपाठियों के नाम का वर्ण विच्छेद करके प्रैक्टिस कर सकते हैं। धन्यवाद।